हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में योद्धा की आरंभ सीरीज की पहली कॉमिक्स आरंभ का दूसरा भाग। महात्मा शुक्र अपने इस अपमान से क्षुब्ध हो उठे। महात्मा शुक्र, कृपया चलकर आतिथ्य स्वीकार करें। ओह, तो यह परीक्षा ली थी कश्यप ने। ब्रह्मांड का सर्वश्रेष्ठ सर्वसंपन्न ज्ञानी एवं विद्वान मैं हूं। अपने पुत्रों की शिक्षा दीक्षा का दायित्व बृहस्पति को सौंपकर महर्षि कश्यप ने मेरे साथ भेदभाव किया है। उस संध्या से पूर्व पुत्री दिति, तुम यहाँ इस कमल सरोवर के तीर पर व्यथित सी क्यों खड़ी हो? तीर मतलब किनारा। मेरे साथ अन्याय हुआ है महात्मन। महर्षि कश्यप ने मुझे श्रेष्ठ बीज के योग्य नहीं समझा। श्रेष्ठवान को मैं अपनी कोख से जन्म देना चाहती हूँ, क्योंकि मैं ये कदापि नहीं चाहती कि अदिति की कोख से जो बालक जन्म ले वो मेरे सभी दैत्य पुत्रों से भी श्रेष्ठ हो। मैं पहले ही भेदभाव से ग्रसित हूँ, क्योंकि कश्यप श्री ने कश्यप श्री, कश्यप श्री से बहन अदिति को व उनके पुत्रों को मेरे दैत्य पुत्र की अपेक्षा अधिक सम्मान एवं प्रेम मिलता है। और अब ऐसा श्रेष्ठ पुत्र ये मेरे लिए असहनीय होगा, ये मेरे लिए असहनीय होगा महात्मा शुक्र। दिति ईर्ष्याग्रस्त थी और इस बात को शुक्र भाप गए थे। क्या कोई ऐसा उपाय नहीं हो सकता जिससे कि अदिति के गर्भ में रोपित किया जाने वाला श्रेष्ठ बीज मेरी कोख में स्थापित हो जाए? यदि तुम चाहो तो ऐसा संभव है पुत्री दिति। कुछ समय उपरांत बृहस्पति बीज प्रतिष्ठान अनुष्ठान करने वाले हैं। मैं अदिति के गर्भ से श्रेष्ठ बीज को तुम्हारी कोख की ओर स्थानांतरित कर सकता हूँ। क्या सच? क्या ऐसा संभव है? यदि हाँ तो ऐसा ही करें महात्मन, यह आपका मुझ पर किया गया उपकार होगा। इस प्रकार कश्यप का श्रेष्ठ पुत्र पाने का सपना ही चूर हो जाएगा, क्योंकि दिति के गर्भ से उत्पन्न होने वाला बालक दैत्य होगा, देवता नहीं। <laughs> आप क्या सोच रहे हैं महात्मन? आ, हाँ कुछ नहीं, जैसा कहता हूँ वैसा ही करो। शेष सारा कार्य मुझ पर छोड़ दो, तो मैं अवश्य इच्छित पुत्र की प्राप्ति होगी, जैसी आपकी आज्ञा। महात्मा बृहस्पति ने श्रेष्ठ बीज को अदिति की कोख में रोपित करने का अनुष्ठान पूर्ण किया। जिस प्रकार घर के मध्य में उज्जवल दीपक चहुं ओर से संपूर्ण घर को प्रकाशमान कर, प्रकाशमय कर देता है, इस श्रेष्ठ बीज से उत्पन्न बालक भी अपने वीर बल के अलौकिक, अलौकिक प्रकाश से संपूर्ण ब्रह्मांड एवं संसार को तेजोमय कर देगा। ऐसा मेरा आशीर्वाद है। मैं धन्य हो जाऊंगी। अब मैं श्रेष्ठ बीज को तुम्हारे गर्भ में रोपित करता हूं। बृहस्पति की हथेली से तीव्र रश्मि अदिति की कोख में समा गई। रक्षा, रक्षा! आह! ओह, सूकर दैत्य! महर्षि कश्यप ने सूकर दैत्य को तुरंत ही भस्म कर डाला। दुष्ट शैतान!
ओह, ये क्या हुआ? क्या हुआ महात्मन? श्रेष्ठ बीज गर्भ प्रतिष्ठा अनुष्ठान के अंतिम क्षणों में दिति, अदिति के उदर पर आ गिरी और उसी समय न जाने कैसे श्रेष्ठ बीज अदिति की कोख से दिति की गोद में स्थानांतरित हो गया। क्या? क्या सच? आ, ऐसा महात्मा शुक्र की कृपा से संभव हुआ है। नहीं, ये नहीं हो सकता। श्रेष्ठ बीज तो मेरे गर्भ में आ चुका था। अब उस श्रेष्ठ बीज को अदिति के स्थान पर दिति जन्म देगी। किंतु दिति तुरंत ही प्रसव पीड़ा से तड़प उठी। बृहस्पति तुरंत ही सारा माजरा समझ गए थे। किंतु अब क्या हो सकता था? श्रेष्ठ बालक तो जन्म ले चुका था। अब यह बालक मेरा पुत्र कहलाएगा। पहले ये मेरी कोख में आया था, ये मेरा ही पुत्र कहलाएगा। फिर इसमें मेरे पुत्र सूर का भी तेज है। हाँ, किंतु अभी तो इसे मैंने ही जन्म दिया है। इसकी माता मैं हूँ और इस नाते इस पर प्रथम अधिकार मेरा ही है। दिति बालक को लेकर चली गई। दुख ना करो अदिति, शायद ईश्वर की ऐसी ही इच्छा हो। <laughs> छींक वाली चाल का प्रतिशोध मैंने ले लिया। तब, हे महात्मन, जो हुआ सो हुआ। अब कृपा कर आप मेरे सभी पुत्रों की शिक्षा दीक्षा का दायित्व संभालें। महर्षि कश्यप ने अपने सभी पुत्रों को बृहस्पति को सौंप दिया। अब इनकी शिक्षा दीक्षा आपके सुपुर्द करता हूँ। भूकंपक को घायल कहाँ, घायल कर कहाँ जाता है? कहाँ? इन्हीं सींगों के बल पर उछल कूद मचा रहा था। लो माताश्री, तुम्हारे लिए सुंदर भेंट। रक्त से तो ये सींग और भी शोभायमान हो रहे हैं। <laughs> आप किस सोच में पड़ गए महात्मा? गुरु की शिक्षा का अर्थ सात्विक विद्याओं में प्रवेश के लिए बुद्धि को विकसित करना होता है महर्षि। सात्विक बुद्धि के विकास से ही तेज ओज, बल, यश, मित्र, सत्य एवं प्राण की प्राप्ति होती है, जिनसे गुरु का भी मान बढ़ता है। किंतु किसी कुपात्र को दी गई विद्या भय, विनाश, ईर्ष्या, अभिमान, संकट एवं निर्दोषों की मृत्यु का कारण बन जाती है। एक गुरु का दायित्व है कि वो किसी को शिष्य बनाने से पूर्व उसकी योग्यता का आंकलन कर ले। मैं इन सभी की परीक्षा लूँगा कि ये सभी बालक मेरी शिक्षाओं को प्राप्त करने के सुपात्र हैं अथवा नहीं। अवश्य महात्मन। किंतु इन सभी बालकों में शिरोमणि कहाँ है? क्या इसे शिक्षा से वंचित रखना चाहते हैं महर्षि? शिरोमणि? हे महात्मा श्रेष्ठ, मैं इसी बालक के विषय में बात कर रही हूँ जिसका जन्म कुछ देर पूर्व मेरी कोख से हुआ है। किंतु ये तो अभी अभी अबोध शिशु है। हाँ, किंतु मैं चाहती हूँ कि इस बालक की शिक्षा दीक्षा भी अभी से हो। दिति के हट के आगे कश्यप जी को झुकना पड़ा। अब यह अबोध शिशु नहीं रहेगा। इसे मैंने अपनी आयु के आठ वर्ष दे दिए हैं, ताकि इसका लालन पालन और शिक्षा दीक्षा भी अपने शेष भाइयों के साथ ही उत्पन्न हो। देखते ही देखते बालक आठ वर्ष का प्रतीत होने लगा। आहा, मैं जानती थी कि ऐसा संभव है। अब तुम दोनों इस बालक शिरोमणि की चिंता छोड़कर इसे यहीं छोड़ दो। तब महर्षि कश्यप के प्रस्थान के पश्चात क्या आप सभी बालक परीक्षा देने के लिए तैयार हैं? अवश्य गुरुश्रेष्ठ, किंतु हमें शिक्षा या परीक्षा की क्या आवश्यकता है गुरुश्रेष्ठ?
अभी देखा नहीं आपने कि किस प्रकार से एक ही झटके में मैंने उस दुष्ट मृगों के सींगों को उखाड़ डाला था? हाँ यदि आप चाहें तो हमारे सौतेले देवता भाइयों की परीक्षा ले सकते हैं। उनको अतिरिक्त बल एवं योग्यता की आवश्यकता है। <laughs> शिरोमणि, तुम्हें हमारे साथ आना चाहिए। हम एक ही माता की संतान हैं। पिता भी तो एक ही है भ्राता, श्री ब्रह्ममुष्टि। तुम्हें इस परीक्षा से इनकार नहीं करना चाहिए। बृहस्पति का सर कठोर हो गया। यह परीक्षा सभी को देनी होगी। इस प्रकार देवता एवं दैत्य पुत्र गुरु बृहस्पति द्वारा ली जाने वाली परीक्षा के लिए तैयार हो चुके थे। जाओ, ब्रह्म सरोवर से श्वेत कमल लेकर आओ। जो आज्ञा गुरु श्रेष्ठ, सभी पुत्र श्वेत कमल लाने निकल पड़े। शिरोमणि, तुम्हें हमारे साथ आना चाहिए। हम सभी साथ साथ चलें तो उचित होगा। तुम जाओ देवताओं के साथ, हम तुम्हारे साथ नहीं आ सकते। कटक, कंटक घाटी उनकी राह रोके खड़ी थी। कंटक घाटी के पूरे मार्ग में नुकीले और दैत्याकार कुश फैले हैं, कुश मतलब कांटे। कांटों से बिना घायल हुए हम आगे नहीं बढ़ सकते भ्राता मुष्टि। हम तो आगे बढ़ सकते हैं भ्राता, ताड़न, किंतु देवताओं का पता नहीं। इन चौपाया वन्य पशुओं पर सवार होकर हम बिना घायल हुए आगे बढ़ सकते हैं। केवल उन्हें हाँकने की आवश्यकता है। और फिर अब ये कुछ हमारी राह नहीं रोक सकते। ठहरो, ये निशंसता है। मैं तुम्हें इन प्राणियों पर अत्याचार नहीं करने दूँगा भ्राता श्री ब्रह्म मुष्टि। मेरा पाव छोड़ दो शिरोमणि। हरगिज नहीं, यह पाप है तो मैं पर पीड़ा का आभास नहीं। मैं कहता हूँ मेरा पाव छोड़ दो, कदापि नहीं। तो फिर अपनी इस अवस्था के लिए मुझे दोष मत देना। सटाक। आ रुक जाइए भ्राता श्री। भ्राता शिरोमणि, तुम्हें चोट तो नहीं लगी? आह, भ्राता इंद्र, हमारे भाइयों को निरीह पशुओं के घायल होते शरीरों की जरा भी परवाह नहीं। व्यथित ना हो शिरोमणि। और अब ये विचार करो कि हम कांटों से भरी इस वन भूमि को किस प्रकार से पार करेंगे। मैंने विचार कर लिया है। हम अपने स्वार्थ के लिए किसी को कष्ट पूर्ण स्थिति में नहीं डाल सकते, किंतु हम कांटों को हटाए बिना आगे नहीं बढ़ सकते। कोई ना कोई युक्ति एवं राह अवश्य निकलेगी भ्राता श्री। अरे, अचानक ये खगों का झुंड कहाँ से आ गया? वह देखिए भ्राता श्री, वह तो वही खग है जिस, जिसकी हमने चट्टान से दबने से रक्षा की थी। अरे हाँ भ्राता वायु, ठीक कहते हो। यह देखिए भ्राताश्री, इन खगों ने हमारे लिए एक सुरंग का निर्माण किया है। मुझे पूरा यकीन है कि यह सुरंग अवश्य इस कंटक घाटी के दूसरी ओर निकलेगी। परोपकार किसी भी रूप में किसी भी प्राणी पर किया जाए, उसका प्रतिफल अवश्य मिलता है। देखिए भ्राताश्री, हम कंटक घाटी के पार निकल आए।
धन्यवाद हमारे खगों, धन्यवाद प्यारे खगों। हमारे देवता भाई तो अभी तक दुविधा में होंगे कि कंटक घाटी पार कैसे करें, और हम ब्रह्म सरोवर तक आ भी पहुँचे। चलो, अब शीघ्रता से समस्त श्वेत कमल तोड़ो ताकि देवताओं को एक भी श्वेत कमल प्राप्त ना हो। <laughs> हाँ यदि श्वेत कमल प्राप्त करना चाहते हो तो तुम सबको अपने अंगूठे मुझे भेंट देने होंगे। <laughs> देखते ही देखते वहाँ एक मुखाकृति उत्पन्न हो गई। सॉरी, ठहरो, सहसा दैत्य ठिठक कर रुक गए, ठहरो। देखते ही देखते वहाँ एक मुखाकृति उत्पन्न हो गई। मैं मुखाकृति हूँ, सरोवर का रक्षक। मेरी शर्त पूर्ण किए बिना तुम श्वेत कमल प्राप्त नहीं कर सकते। तुम्हारी शर्त? हाँ, यदि श्वेत कमल प्राप्त करना चाहते हो तो तुम सबको अपने अंगूठे मुझे भेंट देने होंगे। <laughs> हम भेंट नहीं देते, भेंट लेते हैं शत्रु के सिर की। हा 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 सराट। भूल कर दी तुमने दैत्य बालकों, अब तुम्हें श्वेत कमल नहीं मिलेंगे। तुम्हारा यहाँ आना निरर्थक चला गया। नादान बालकों, अब तुम यहाँ पुनः वापस नहीं आ पाओगे। आह, ये प्रचंड वायु पाश तो हमें उड़ाई लिए जा रहा है। देवता बालक भी कुछ ही समय उपरांत वहाँ आ पहुँचे। हम ब्रह्मपुत्र सरो, ब्रह्म सरोवर आ पहुँचे। आहा, कितना अनुपम सौंदर्य है। किंतु यहाँ पर दैत्य भ्राता दिखाई नहीं पड़ रहा है। लगता है वे सभी ब्रह्म सरोवर से श्वेत कमल ले जा चुके हैं। अब हमें भी विलंब नहीं करना चाहिए। किंतु देव बालकों के सम्मुख भी वही परिस्थिति थी। यदि तुम्हें श्वेत कमल की इच्छा है तो मेरी शर्त पूर्ण करनी ही होगी। आज्ञा करें हे कृपा निधान। शर्त सुनने के पश्चात यदि श्वेत कमल को प्राप्त करने की यही शर्त है तो हमें ये शर्त मंजूर है। हम अपने अंगूठे भेंट में देने को तैयार हैं। सर्वप्रथम शिरोमणि ने खंजर से सॉरी तो फिर उठाओ खंजर और बारी बारी से अपने अंगूठे मुझे समर्पित करके श्वेत कमल प्राप्त कर लो। जो आज्ञा है कृपा निधान। सर्वप्रथम शिरोमणि ने खंजर से अपना अंगूठा काट डाला। खचाक। हे गुरु श्रेष्ठ, यह परीक्षा आपकी आज्ञा है, आपकी आज्ञा शिरोधार्य है। तत्पश्चात एक एक कर सभी देवता बालकों ने अपने अंगूठे सरोवर के जल में गिरा दिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं आरंभ के तीसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।